पिछले साल पीआरसी इशू में हमारे तीन लड़का शहीद हो गई। उसके बाद हमारे जो ये वर्तमान सरकार, मुख्यमंत्री पेमा खांडू की सरकार का भीतर पीआरसी पीआरसी इशू को लेकर और कोई भी बात नहीं करना है, कोई भी इशू नहीं उठाना है। तो मेरा कहने का मतलब है कि आज चकमा और हाजंग आरपीसी को लेकर दिल्ली की जंतर मंतर पर ये इशू को आवाज़ उठा रहा है। मेरा मतलब है कि आरपीसी और पीआरसी में कोई अंतर नहीं होता है, ये सेम बात है। तो आज आरपीसी के लिए इतना दम मचा क्यों रहा है सरकार? इसको आपने ही वादा किया था, इस बात को और दोबारा बात नहीं करेंगे। क्या हमारे तीन लड़का का जान जो है कि वो लापता है क्या? आप सब मजाक बना रहा है। मैं किरण रिजिजू से, हमारे जो लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर और पेमा खांडू जी से, या हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री, आपसे मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने कहा था कि चकमा और हाजंग लोग को हमें कहीं पे शिफ्ट करेंगे, तो जल्दी कीजिए ना, तो कर क्यों नहीं रहा है? सिर्फ भाषण देने से नहीं होता है, तो आप कर तो नहीं रहा है। और हमारे जो किरण रिजिजू ने ये हमेशा जो है कि ब्लेम लगाता है कि ये कांग्रेस सरकार ने ही किया है, कांग्रेस सरकार ने इनको लाया है, ये मैं मानती हूँ, लेकिन इनको लाया कि या परमानेंट बैठने के लिए नहीं लाया होगा, उनको जस्ट बचाने के तौर पर, एक मेहमान के तौर पर लाया होगा। तो आपने ठीक कीजिए, ये आपका सरकार में है ना, तो फिर आप नहीं सकता है तो कांग्रेस को सरकार, कांग्रेस सरकार वापस दे दीजिए। कांग्रेस इसको ठीक करेगा, साइलेंटलेस कर देगा, स्टॉप कर देगा, मुद्दा को दोबारा आने नहीं देगा। कांग्रेस सरकार को वापस दीजिए अगर आपका सरकार में नहीं सकता है तो। तो इसीलिए हमने क्यों आज ये सोशल मीडिया पर मैं आ रहा हूँ बोलने से, सोशल मीडिया के जरिए, फेसबुक के माध्यम से हमने ये देखने को मिलता है कि हमारे जो चकमा और हाजंग के भाई बहन दिल्ली में बैठकर ये नारा लगा रहा है, ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि जो इशू को लेकर, इशू के हिसाब से नहीं चल रहा है कि यहाँ अरुणाचल में हिंदुओं को खतरे में है, बुद्ध को खतरे में है। तो आप बताइए सरकार, और हमारे जो किरण रिजिजू आपने बताई है, और जितने भी हमारे जो बुद्ध का मिनिस्टर एमएलए है, और हमारे जितने भी सिक्सटी एमएलए जो सरकार चलाता है, आपने जवाब देना होगा इनको, क्या अरुणाचल में हिंदुओं को खतरे में है या बुद्ध को खतरे में है? आप जवाब नहीं देगा तो दूसरे प्रदेश में इन लोग की बता रहा है कि अरुणाचल में हिंदू खतरे में है, बुद्ध खतरे में। ये दूसरे प्रदेश में जो मालूम नहीं होने वाला भाई, ये मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएगा ना। कल को आने वाला साल में कि धर्म और जात में ये सच में लड़ाई लड़ने देगा। अगर ये चकमा और हाजंग का भाई बहन लोग को कोई पॉलिटिकल लीडर साजिश तो नहीं कर रहा है इस प्रकार को बोलने के लिए, क्योंकि अभी चुनाव आ रहा है, इस तरह का जो बात कर कर जो लड़ाई लड़वाने के लिए। सभी को पता है, बरसों से हमारे अरुणाचल में क्रिश्चियन है, हिंदू है, मुस्लिम है, दोनी पोलो है, बुद्धिस्ट है, प्यार से बैठता है, कोई भी धर्म जात की लड़ाई नहीं लड़ता। तो आज हमारे Chakma Hajong भाई बहन लोग इस तरह का बात करना धर्म और जात को लेकर, ये टोटली गलत बात है। इस चीज को दोबारा नहीं बोलना चाहिए। मैं तो चकमा और हाजोंग भाई बहन से आपसे दुश्मनी नहीं है। आपका मुद्दा को लेकर आप मुद्दा का बात कीजिए। आपका मुद्दा तो आरपीसी का है, आरपीसी का मुद्दा को आपने बात कीजिए, या धर्म और जात को मत जोड़िए। आपका जो मुद्दा अगर आपको मिलने के लिए राइट होता तो वो आप मिल जाएंगे, अगर मिलने के लिए राइट नहीं होता तो आप जितना भी चिल्ला होने से भी आपको नहीं मिलेंगे। तो साथियों, इसीलिए मैं एक अरुणाचल का नागरिक होने के नाते ये गलत बात जो बोल रहा है, गलत जो तरीका से ले जा रहा है, उसमें मैं सुनकर बर्दाश्त नहीं होता है। इसलिए मैं ये वीडियो आप सबका बीच में मैं शेयर कर रहा हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय अरुणाचल।